80 का आता है तुम 90 का बेचते हो, बलैक के वाला काम करते हो फिर भी तुम कहते हो कि जो भी करना है करो जाए 120 के बिक रहे 120 कोरोना की दूसरी लहर के बीच लोकडाउन के दोरान सराब की भी खुब काला बाजारी हो रही किसी ने 10 तो किसी ने 50 किसी ने 100 रुपिय तक सराब की बोतल पर ज्यादा रकमत कई सराब माफियाओं ने बन दुकानों से रात के अंधेरे में सराब निकालकर बलैक में भी बेची अभी भी रात को सराब बलैक में बेचे जाने की खबरे आ रही है यह मामला उत्तर परदेश के सीतापूर जीले से है जहां थाना कमलापूर की माश्टर बाग चोगी पुलिस की सव परदेशी सराब रात के समयाधिक दामों में बिक्री की जाती है यहां सरकार दुवारा लगाई गई नियमों की धडलले से धजिया उडाते हुए का सामना करना पड़ता है माश्टर बाग चोगी के अंतरगर साज जलाल पूरटरिया गाउं के करीब से रात में करी साड़े आठ बजे हमारे पत्रकार बीनोत कुमार गुजर रहे थे जहाँ पर सराब कारोबारी सराब को उचित मुल से अधिक दामों में बेच रहे थे जिसका हमारे मेडिया कर्मी ने बडियो भी बनाया है और सराब माफियाओं से पुष्ट आच भी की जिससे सराब माफियाओं ने अमारे पत्रकार को देख लेने की धमकी भी दिये एवंग ठाना पुलिस हमारा क्या कर लेगी बोलते हुए नजराए जिसकी सुचना अमारे पत्रकार ने ठाना प्रबारी को भी दिये अब देखना है कि थाना प्रवारी इस मामले में कहां तक पहुँचते हैं। अब कारी अधिनियम के तहत्ताई दरों से अधिक दरों पर सराब की बिक्री करने पाद। सराब पिक्रेता पर पहली बार 75,000 रूपय का जुर्माना लगाते हुए ततकाल असूला जाता है। अब देखना है पुलिस परसासन या अबकारी विवाग इस मामले में क्या कदम उठाती है। वहां से गुजरते हमारे पत्रकार एवंग सराब माफियाओ के बीच। छगड़ का आडियो रिकोर्डिंग आप भी सुनिये। छल्ट जल्ट गाड़ को जल्ट परना आए करीते हैं। तुम लेगे हो कि नाय लेगे हो यह पता दारू कब लेगे लेगे लेगें। अच्छा कब लेगे हो कब लेगें। ऐसे नबे रुबे कौटर तुम बेज रहे हो तुम बात करो चलो निराद बात करो चलो तुम्हे वकात हो तो चलो ने तुम तुम जाओ ज्यादा बकवाई ने करो तुम कहीं रहे हो तुम इजनवाई रहो मनुदी कहां बताओ रहो हमारे खासा हैं उनका बताओ रहो हमका कोई तकलीब नहीं है बात कोई के सने के से सुनने को निराला की बात की निराला कों है थिर आप कहे रहे हूँ कarrive गारी पर बढ़न रूद Напेर ने रहे हैं के अपना काम करो निराना के नाम को लेज तुम एसोग फोन मिलाओ को तो बिनोत कुमार खड़े हैं ठेके के सामने जाओ तुम मिलाई लो पहेदो कल्लू परदान भीमपुरा नहीं करना है हमने कुछ नहीं कहां अंदर ही गए आप अपनी बात रखे आया आपने पूछा नहीं हमसे बस बात खतम हो गई आप लोग अपना काम करिए और हम लोग अपना काम करेंगे बात प्रधान जी यहां पर जो भी वह बता है अब है कि आपके गई प्रधान जी यहां पर जो लेकिन आप घर के अंदर आप चले गए थे तो आपको उल्टा आने की यहां पर कोई जरूद नहीं थी आप आये धंकी में करें आप जाये आपना काम करिए दिन बोल रहे हो और दिन में नहीं बोलोगे इतना इचने की बात या तो तो पिर तुम रात में नाइट में बेचेंगे तो किसी के साथ असी का आता है तुम नब्बे का बेचते हो ब्लैक के वाला काम करते हो फिर भी तुम कहते हो कि जो हम बेच नहीं रहें बेच नहीं रहें और यह तो जो भी करना है करो जाके यह सब गलत बात है भी यह को लें करते हैं रहें हैं के अगम नब्बे मिलते हैं को नमरति यह तुम घंप करने आता हैं यह इतुम के वालें घंको कोनके मीच अगशी नहीं देंको हैं कि संटे संए बात करने ना हम से बता होते हूं हम आप से गलत नहीं बात कर रहे हैं ये गलत बात कर ना देखो कि रोख खारने आए हैं ये सब गलत बातय कर नहीं करने आए हैं नहीं है देखो यहां पे ठीक है आप द्शाजी आई हुआ खात नहीं आरे जाज है करता लेकर, हम नहीं लेकर लेकर नहीं लुक जो अबाद नहीं।